गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप यहां पर जो है अपने जो branch एप्लीकेशन है गाइस, अगर आपने उसकी मदद से यहाँ पर लोन लिया था गाइस, आपने उसमें लोन के लिए अप्लाई किया था और आपको अप्रूवल मिल चुका है और उसको आपने अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर लिया है, लेकिन गाइस अभी आप उसकी repayment करना चाहते हो तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको repayment करना है, repayment करने के लिए क्या-क्या प्रोसेस है। तो चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पर branch एप्लीकेशन में repayment करने के लिए आपको branch एप्लीकेशंस को ओपन करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ से सिंपली branch एप्लीकेशंस को ओपन करता हूँ। गाइस आप जैसे ही यहाँ पर branch एप्लीकेशंस में आ जाओगे तो उसके होम इंटरफेस में ही आपको देखने को मिल जाएगा कि कितने लोन अमाउंट की आपको repayment करनी है। फिलहाल मेरे को चार सौ अट्ठारह रुपये की repayment करनी है, तो इसको repayment के लिए मैं मेक repayment पर क्लिक कर सकता हूँ। नहीं तो गाइस आपको यहाँ पर मैं आपको और भी तरीके बताऊँगा। तो सबसे पहले तो गाइस मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूँ, जैसे कि आपको यहाँ पर नीचे यहाँ पर आ जाना है गाइस अपने इनवाइट एंड अर्न पर। तो यहाँ पर मैं आ जाता हूँ इनवाइट एंड अर्न पर। उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा गाइस नीचे, यहाँ पर आप देख सकते हो कि इंटर ए प्रमोशन कोड। अगर आपने पहले इंटर नहीं किया है तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको जो है गाइस स्क्रीन पर एक प्रोमो कोड देखने को मिल जाएगा, उस प्रोमो कोड को आपको यहाँ पर अप्लाई कर लेना है। इससे होगा क्या गाइस कि आप यहाँ पर प्रमोशन कोड अप्लाइड करते ही आपको वहाँ पर अपने जो branch है वहाँ पर इन्विटेशन में सौ रुपये का कैशबैक देखने को मिलेगा। लेकिन गाइस वो यहाँ पर फिलहाल रिडीम नहीं होगा। जब आप लोन की repayment करोगे तब वो वहाँ पर रिडीम हो जाएगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हो कि मेरा जो प्रमोशन कोड है वो मेरे यहाँ पर शो कर रहा है, तो ये प्रमोशन कोड आप वहाँ पर एंटर कर सकते हो। ये प्रमोशन कोड आप वहाँ पर जैसे ही एंटर करोगे आपको सौ रुपये का कैशबैक मिलेगा और आप उसे नेक्स्ट लोन में, नेक्स्ट लोन repayment में आप उसे यूज़ कर सकते हो। वो रिडीम हो जाएगा तभी आप उसे यूज़ कर सकते हो। ये गाइस बात हो चुकी है। अभी हम यहाँ पर इसमें repayment करके देखते हैं। repayment के लिए आपको दोबारा से होम स्क्रीन पर आ जाना है। अभी आपको क्या करना है, मेक ए repayment पर आपको क्लिक करना है। तो मैं मेक repayment पर क्लिक करूंगा। उसके बाद में आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर फर्स्ट में है नेक्स्ट अमाउंट ड्यू, यहाँ पर जितना भी हमारा लोन अमाउंट है वो टोटल ड्यू भी हमारा इतना ही है। लेकिन गाइस अगर आप इसमें से कम अमाउंट को रीपे करना चाहते हो, मतलब मेरा चार सौ अट्ठारह है, इसमें से आप सौ रुपये, दो सौ रुपये या चार सौ रुपये अगर पे करना चाहते हो तो यहाँ पर अदर अमाउंट पर सिलेक्ट करके वो लोन अमाउंट आप यहाँ से लिख सकते हो, कुछ भी जो भी आपको पे करना है। लेकिन फिलहाल हमें टोटल ही पे करना है तो हम टोटल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में नीचे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अगर आप देख लोगे गाइस तो kindly confirm your repayment amount below next you will be asked to choose repayment method to complete your payment. नीचे आपको सबमिट करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने थोड़ा यहाँ पर वर्किंग होगा, थोड़े टाइम आपके सामने लोडिंग लिया जाएगा। हम यहाँ पर देखेंगे गाइस कैश फ्री पेमेंट हमारे सामने आ रहा है। फिलहाल हमको थोड़े टाइम वेट करना है। उसके बाद में अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर आपकी जो एड कॉन्टैक्ट डिटेल वाला ऑप्शन आ रहा है तो इसको आप देख सकते हो। मैं यहाँ से फ़िलहाल कैंसिल करूँगा। उसके बाद में अगर आपके पास अप्लाई ऑफर है तो ऑफर भी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। अपनी पेमेंट को आप कार्ड के थ्रू कर सकते हो, नेट बैंकिंग के थ्रू कर सकते हो और यूपीआई के थ्रू भी कर सकते हो। अभी फ़िलहाल मैं यहाँ पर जो है इस यूपीआई के थ्रू करूँगा। फिलहाल हम अप्लाई ऑफर पर देख लेते हैं कि ऑफर अगर कुछ चल रहे होंगे तो उन्हें हम अप्लाई कर लेंगे। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो गेट कैशबैक अप टू दो सौ रुपये का कैशबैक मिल रहा है हमें, तो हम क्या करेंगे गाइस, इसको यहाँ से अप्लाई कर लेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे। अभी आपको क्या करना है, इंटर your UPI ID और फ़ोन नंबर एंटर करने की बोल रहे हैं, तो हम मेरी यूपीआई आईडी और मेरी यूपीआई आईडी में एंटर करके गाइस यहाँ पर इसकी पेमेंट को कंफर्म करूँगा मेरे दूसरे फ़ोन में। तो फिलहाल मैं यहाँ पर अपनी यूपीआई आईडी एंटर करके पेमेंट को कंफर्म करता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो your payment successful हो चुका है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सक्सेसफुली मेरा जो ट्रांजेक्शन है वो यहाँ पर हो चुका है। मेरे को रेफरेंस आईडी भी मिल चुकी है और पेड जो मेरा जितना भी अमाउंट था वो सारा मैंने पे कर दिया है। अभी मेरे को सिंपली यहाँ से क्या करना है गाइस, यहाँ से बैक आ जाना है। मैं यहाँ से बैक आता हूँ, मैं यहाँ से वापस से बैक आ जाऊँगा गाइस। यहाँ पर रेटर करने वाला ऑप्शन आ रहा है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि हम यहाँ से येस कर लेंगे और यहाँ से एग्जिट हो जाएंगे। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मेरे को यहाँ पर भी मैसेज आ चुका है कि thank you, हमने जो हमारा टाइम पे पे कर दिया है गाइस, repayment जो है हमने टाइम टू टाइम कर दिया है। Thank you, your loan 500 is repaid, we invite you to apply again. मतलब यहाँ पर गाइस हमारे पाँच सौ रुपये का लोन लिया था वो सक्सेसफुली repayment हो चुकी है और यहाँ पर गाइस टाइम पर उसकी repayment हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हो repayment performs one off on time, मतलब वन ही पेमेंट थी मेरी ऑन वन टाइम पे हो चुकी है, मतलब टाइम टू टाइम मैंने पेमेंट कर दिया है। अगर मैं यहाँ पर देखूंगा तो मेरे को मैसेज भी आ चुका है। यहाँ पर गाइस उन्होंने हमें बता रखा है कि thank you your referring first loan invite friends branch to tapping earn, यहाँ पर डेढ़ सौ रुपये और बोनसेस आर डेढ़ सौ, your friend can earn सौ रुपये। मतलब यहाँ पर गाइस मैंने repayment किया है तो जो भी मेरा फ्रेंड था जिसके इनवाइट कोड से मैं यहाँ पर आया था गाइस उनको डेढ़ सौ रुपये मिले हैं और मेरे को भी सौ रुपये मिले हैं शायद, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर जो है गाइस रिव्यू your bonuses पर जाऊँगा और यहाँ पर मैं देखता हूँ गाइस तो मेरे को फ़िलहाल तो कुछ भी नहीं मिला है गाइस, लेकिन मेरे जो जिस भी फ्रेंड का मैंने यहाँ पर रेफरल कोड अर्न किया था, डाला था वहाँ पर प्रमोशन कोड में, उनको ज़रूर कैशबैक मिला होगा। तो यहाँ पर गाइस कुछ इस तरह से आप इसकी repayment कर सकते हो। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मेरी ट्रांजेक्शन हिस्ट्री भी जनरेट हो चुकी है, जो लोन repayment है वो यहाँ पर तेईस जून को सफल हो चुकी है। अगर मैं दोबारा से अप्लाई नाउ पर क्लिक करूँगा लोन के लिए तो मैं बैक टू माई लोन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर वर्किंग होगा। और अगर आप देखोगे तो अर्न डेढ़ सौ बोनसेस हुई, तो मैं यहाँ पर इसे कैंसिल करूँगा फिलहाल। और अगर आप देखोगे तो मेरे दोनों लोन अमाउंट यहाँ पर चूज़ कर रहे हैं।
फिलहाल गाइस मेरे यहाँ पर पंद्रह सौ थे, पंद्रह सौ रुपये तक का लोन ले सकता था, लेकिन फिलहाल एक ही हज़ार तक का रह चुका है। लेकिन मैं दो तीन बार अगर repayment करता रहूँगा टाइम पर तो मेरी लोन अमाउंट जो है इंक्रीज़ होती जाएगी। ऐसा नहीं है गाइस कि आपने फर्स्ट बार इसकी repayment की और आपका जो लोन अमाउंट है वो इंक्रीज़ कर दिया जाएगा, ऐसा नहीं है गाइस। इसमें आपको दो तीन बार या ज़्यादा बार आपको लोन अमाउंट लेना है और उसका टाइम पर पेमेंट करना है, तो आपकी लिमिट जो है गाइस काफ़ी आसान तरीके से इंक्रीज़ कर दी जाएगी। आशा करता हूँ गाइस कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि ऐसी अमेजिंग वीडियो आपको मिलती रहे।